जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं Global Conflict. तो दोस्तों, भारत ने सक्सेसफुली बनाया और एक एयर लॉन्च क्रूज मिसाइल और हाल ही में Hindustan Aeronautics लिमिटेड के द्वारा इन नया हथियारों के शोकेस किया गया है। दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि Hindustan Aeronautics Limited Bengaluru base new space research and technology के साथ मिलकर Aero India 2021 में कुछ इक्विपमेंटों का डिस्प्ले करेगा, जिनमें combat air teaming system CATS नामक एक नया air launch low observable high precision stand off cruise missile शामिल है। दोस्तों, हाल ही के कुछ खुलासे के मुताबिक CATS Hunter Indian Air Force के एयरक्राफ्टों के द्वारा जमीनी ठिकानों के साथ साथ समुद्री ठिकानों को भी ध्वस्त करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, जिसमें करीबन 250 किलोग्राम के high explosive blast fragmentation warhead का इस्तेमाल किया जाएगा। दोस्तों, ये जो मिसाइल है इसका रेंज 200 किलोमीटर से अधिक कहा जा रहा है, जबकि इसमें नेविगेशन के लिए न्यू जनरेशन के नेविगेशन सिस्टम जैसे कि global positioning system, terrain revival navigation, image based navigation, automatic target acquisition और इमेज इंफ्रारेड सीकर जैसे इक्विपमेंटों का इस्तेमाल किया जाएगा। 600 किलोग्राम से भी ज्यादा वजन के ये मिसाइल एक टर्बोजेट इंजन के द्वारा ऑपरेट होता है और संभावित इसे Indian Air Force के Tejas मार्क वन, मिराज 2000 और सुखोई 30 एमकेआई जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों के फ्लीट में शामिल किया जाएगा, जबकि फ्यूचर में आने वाले एयरक्राफ्ट जैसे कि Tejas mark two medium weight fighter, twin engine deck based fighter और एएमसीए जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों में भी इस तरीके का हथियारों को लगाया जा सकता है। दोस्तों, ये काफी लो ऑब्जर्वेबल और एयर लॉन्च हथियार होने की वजह से इसका इस्तेमाल बालाकोट जैसे हवाई हमले में भी किया जा सकेगा। इवन आपके जानकारी के लिए बता दूं कि ऐसे ही हथियार का इस्तेमाल मिराज 2000 एयरक्राफ्टों में भी किया जा रहा है, पर फिलहाल उन हथियारों को हम डायरेक्टली फ्रांस से परचेस कर रहे हैं। दोस्तों, राफेल एयरक्राफ्टों में जो low observable air launch cruise missile का इस्तेमाल किया गया है उसे हम स्टॉर्म शैडो या स्कैल्प मिसाइल के नाम से जानते हैं और ये दुनिया के एक घातक तरीन एयर लॉन्च हथियार है जिसे लगभग रडार में देख पाना नामुमकिन है। वहीं पे माना तो ये भी जा रहा है कि भारत के इन हथियारों के पास भी कैपेबिलिटी लगभग उतना ही होगा जितना स्टॉर्म शैडो या स्कैल्प मिसाइलों के पास है। तो कुल मिलाकर डिफेंस सेक्टर में इंडिया जिस तरीके से आगे बढ़ रहा है, इसे माना जा रहा है कि आने वाले कुछ एक सालों के अंदर इंडिया को और किसी अन्य देश से मिसाइलों को परचेस करने का जरूरत नहीं पड़ेगा। इवन हम आशा ये भी करते हैं कि आने वाले दशक तक इंडिया अपने डिफेंस इंपोर्ट को लगभग ना के बराबर कर देगा और इंडिजीनियस हथियारों के द्वारा ही अपने हर तरीके के जरूरतों को पूरा कर पाएगा, चाहे वो एयरक्राफ्ट हो या मिसाइल हो या फिर स्मॉल एमुनेशन या आर्म्स हो। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।